Hi friends, welcome back to my channel sonyskitchen. आज है संडे, तो संडे के लिए कुछ स्पेशल रेसिपी होनी चाहिए कि नहीं, इसीलिए आप लोग के लिए एक डिलीशियस रेसिपी लेकर के आई हूँ, श्रिम्प की करी, जो कि हम बनाएंगे महाराष्ट्रियन स्टाइल में झणझणीत कोळंबी रस्सा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी के लिए मैंने आधा किलो श्रिम्प लिया है। श्रिम्प को मैंने दो बार पानी से पहले धो लिया है, क्योंकि इसके अंदर कुछ भी मिट्टी लगी हो, गंदगी लगी हो तो निकल जाए। उसके बाद इसका हेड पार्ट निकाल लेंगे और मिडिल पार्ट को ऐसे छिलके जैसे निकालेंगे। ये देखिए, नीचे से पकड़कर आप इसको ऐसे उतारने लगेंगे तो ये आराम से निकल आती है। फिर पीछे से हल्का सा दबाते हुए खींचेंगे तो ये आराम से निकल आएगी टेल भी। दूसरा भी करके दिखाती हूँ। बहुत ही इजी है श्रिम्प को या प्रॉन्स को क्लीन करना। ये देखिए, अभी हम ये श्रिम्प के ऊपर के तरफ एक कट लगाएंगे और इसके अंदर एक धागा जैसा कुछ होता है, इसको निकालना बहुत ज़रूरी है। एक ब्लैक कलर का पतला सा धागा जैसा होता है, इसको निकालने के बाद इसको फेंक दीजिए। इस छिलके में मत डालिए, क्योंकि इस छिलका का यूज़ भी मैं बताऊंगी। तो हम यूज़ करेंगे, इसीलिए हम इसमें नहीं डालेंगे, क्योंकि उस धागा जैसा जो कुछ निकल रहा है उसको हमें यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। और हर प्रॉन्स और श्रिम्प में होता है, बहुत लोगों को पता नहीं होती है, इसे निकालना बहुत ज़रूरी है। किसी भी nonveg चीज़ आप खा रहे हो उसको अच्छे से क्लीन करना आ, आनी चाहिए और करनी चाहिए भी। तो इस तरीके से मैंने सारा श्रिम्प का छिलका निकाल लिया है, छिलकों को एक प्लेट में ले लिया है और जो ये धागा जैसा कुछ निकल रहा है इसको निकाल कर डायरेक्ट मैंने फेंक दिया है। फिर श्रिम्प को मैंने दो बार पानी से धो लिया है, छिलकों को भी दो बार पानी से धोकर फिर इसको 15 से 20 मिनट के लिए थोड़ी सी हल्दी और नमक के साथ उबालकर इसका स्टॉक रेडी कर लिया था। तो चलिए दिखाती हूँ। अभी श्रिम्प मेरा क्लीन हो गया है। इसको हम मैरिनेट करेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी, आधी छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच विनेगर, अच्छे से मिला लेंगे। 15 से 20 मिनट के लिए इसको साइड में रखेंगे या फिर बाकी तैयारी होने तक इसको साइड में रखेंगे मैरिनेट होने के लिए। अभी जो स्टॉक मैंने रेडी किया है वो है श्रिम्प को मैंने जो इसका छिलका था उसको मैंने पूरा यूज़ किया है, इसको उबाल लिया है थोड़ी सी हल्दी और नमक के साथ। ये स्टॉक रेडी है, इस रेसिपी में यूज़ करूँगी। अब हम एक मसाला पेस्ट बनाएंगे, तो जिसके लिए मैं ले रही हूँ दो बड़े चम्मच जितना धनिया, हरा धनिया, एक इंच का अदरक बारीक कटा हुआ, पंद्रह से बीस कली लहसुन छोटी छोटी कलियाँ हैं, चार से पाँच हरी मिर्च, एक बड़ा चम्मच नारियल का बुरादा। मैं यहाँ पे नारियल का पाउडर ले रही हूँ, फ्रेश नारियल हो तो बुरादा ले सकते हैं। और इसको स्मूथ सा पेस्ट बना लिया, ये पेस्ट रेडी है। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है, इसमें दो बड़े चम्मच तेल लेकर गर्म होने देंगे। तब हम इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, जीरा को चटकने दें। साथ में इसमें डालेंगे एक से दो छोटी इलायची, आधी इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता। ये खड़े मसालों को भी जीरा के साथ कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे।
खड़े मसाले भून चुकी है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट कर डाल देंगे। प्याज को हमें हल्का सुनहरा कलर आने तक भून लेनी है। प्याज का कलर जब थोड़ा सा चेंज होने लगे तब इसमें ग्रीन मसाला पेस्ट ऐड करेंगे और अच्छे से मिलाते हुए प्याज को तब तक और भूनेंगे जब तक कि प्याज भी थोड़ी सी ब्राउन हो जाएगी और जो ये मसाला है इसके साथ ही भून जाएगा, थोड़ी सी सूखा हो जाएगा। मीडियम फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए भूनें। और अभी आप देख सकते हैं ये मसाला अच्छे से भून चुकी है। अब हम फ्लेम को लो करेंगे। इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिला लेंगे। इसमें मैं अभी डाल रही हूँ एक कप से थोड़ा सा कम टमाटो प्यूरी। ये Homemade टमाटो प्यूरी है, इसकी रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट करके बताएँ, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। आप इसके जगह दो टमाटर को पीस करके भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। ध्यान रखें हमने श्रिम्प को मैरिनेट करते हुए नमक ऐड किया था। अब हम इसमें मैरिनेट किया हुआ श्रिम्प को डाल देंगे। अच्छे से मिलाकर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे, ताकि मसाले भी भून जाएगी, श्रिम्प भी साथ में भून जाएगा। पाँच मिनट हो गया है, ढक्कन हटाकर एक बार अच्छे से चला लेंगे। मसालों में से तेल अलग होने लगी है, जो ये श्रिम्प है ये भी भून चुकी है। अब मैं इसमें दो उबले हुए आलू काट कर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप सिर्फ श्रिम्प के साथ ये रेसिपी को बना सकते हैं, बट मुझे इसके साथ आलू पसंद है इसलिए मैं डाल रही हूँ। अब मैं इसमें दो कप जितना स्टॉक ऐड कर रही हूँ, जो मैंने इसके छिलके को उबाल करके रेडी किया था। आप इसके जगह पानी भी ले सकते हैं। मुझे इसका रस्सा थोड़ा सा रखना है क्योंकि मुझे राइस के साथ सर्व करना है, इसलिए दो कप स्टॉक ले रही हूँ। गरम मसाला पाउडर एक छोटी चम्मच अच्छे से मिलाकर 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसको ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट पका लेने के बाद हमारा डिलीशियस Shrimp Curry बनकर तैयार है। इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता थोड़ा सा डालें, फ्लेम को ऑफ करें और गर्मा गर्म राइस के साथ ये सर्व करें। बहुत ही मज़ेदार लगती है। मैं आज इसे लंच में राइस के साथ सर्व कर रही हूँ, तो चलिए सर्व करते हैं।
तो दोस्तों लीजिए तैयार है झणझणीत कोळंबी रस्सा या Shrimp Curry विथ राइस। आप राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, रोटी के साथ। डिलीशियस रेसिपी हमेशा डिलीशियस होती है। ट्राई करिए रेसिपी को, कमेंट करके बताएं रेसिपी कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आई हो। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन क्लिक करें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना फिर बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.